हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिश एडवांटेज की ऑनलाइन क्लासेस में। आ, फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको double fillers के बारे में बताऊंगा। आ, मेरे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मुझे ईमेल करके और कमेंट में लिख के मुझे मुझसे रिक्वेस्ट किया है कि मैं double fillers का और Cloze Test का और आपका Reading Comprehension के वीडियोस कुछ अपलोड करूं। तो उसमें उसके लिए मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूं और ये वीडियो ट्यूटोरियल आपका हिंदी में रहेगा। इसका इंग्लिश वर्जन भी आप देख सकते हैं, इंग्लिश की प्लेलिस्ट में जाके आप इसका इंग्लिश वर्जन देख सकते हैं। तो ये double fillers आपके IBPS bank PO exam में आते हैं और डेफिनेटली SBI clerk और IBPS clerk में भी आते हैं और SSC-CGL में भी आते हैं fillers, लेकिन वो सिंगल fillers होते हैं और ग्रामेटिकल नॉलेज बेस्ड होते हैं वो। तो ये double fillers particularly IBPS bank PO में आते हैं और ये वोकेबलरी का ही test होता है। तो इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि आपकी वोकेबलरी बहुत अच्छी होनी चाहिए और आपको एक रीडिंग हैबिट डेवलप करनी चाहिए अच्छे न्यूज़पेपर्स की, जैसे द हिंदू हुआ या और the Indian express हुआ, इस तरह की इस तरह के न्यूज़पेपर्स को आपको पढ़ना चाहिए और आपकी वोकेबलरी बहुत अच्छी होनी चाहिए, बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। और उसी के लिए मैंने स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे वोकेबलरी के वीडियो अपलोड किए हैं इस चैनल पर, तो वो सारे वोकेबलरी के वीडियो आप ज़रूर देखिए, इंग्लिश के भी और हिंदी के भी, ताकि आपको अच्छा एक कॉन्फिडेंस आ जाए एग्जाम से पहले। तो चलिए शुरू करते हैं इनको। देखिए ये फर्स्ट सेंटेंस है। <clears throat> ये फर्स्ट सेंटेंस है, while the technology and state of knowledge in medicine allow the gadgets to data and give recommendations, it will be a while before we are ready to our doctors for serious and chronic illness. <clears throat> देखिए इसमें ट्रिक क्या है, इसमें ट्रिक ये है कि यदि आपको 100% श्योर लग रहा है कि पहला वाला या दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही फिट बैठ रहा है, तो एक ऑप्शन के सही होने से दूसरा ऑप्शन अपने आप सही हो जाएगा। तो यदि आप कॉन्फिडेंट है कि ये ऑप्शन या ये ऑप्शन सही है या इस वाले में ये ऑप्शन सही है, तो आप उस उस आंसर के साथ जा सकते हैं डेफिनेटली और वो आंसर आपका सही होगा। यदि दोनों आ रहे हैं तो वो तो बहुत ही अच्छी बात है। यदि दोनों में से कोई भी एक भी आ रहा है आपको और एक के साथ आप कॉन्फिडेंस हैं कि ये इस ऑप्शन के साथ बिल्कुल सही जा रहा है, तो उसको आप बेहिचक लगा दीजिए, वो बिल्कुल सही आंसर होगा आपका। अब देखिए यहां पर आ, सेंटेंस का अर्थ तो आपको समझ में आना ही चाहिए, लेकिन सेंटेंस का अर्थ यदि आपको समझ में नहीं आता है तो आप ये जो इसके आगे जो वर्ड है उससे कोरिलेट करके आप आंसर निकाल सकते हैं। जैसे ये यहां पर डेटा दिया हुआ है और यहां पर आर डॉक्टर दिया हुआ है, ठीक है, <coughs> सॉरी। तो यहां पर डाटा के साथ या डेटा के साथ कौन सा वर्ड जाएगा, देखिए मैं आपको बताता हूं इसका ट्रिक क्या है।
देखिए यदि मैं डिस्क्राइब लिखता हूं तो डिस्क्राइब डेटा, हम डेटा को नॉर्मली डिस्क्राइब नहीं करते, ठीक है। एनालाइज डेटा, नरेट, नरेट हम किसको करते हैं? नरेट हम करते हैं स्टोरी को, ठीक है। डिस्क्राइब हम करते हैं इंसिडेंट को। फिगर आउट का मतलब भी होता है अंदाजा लगाना या पता लगाना, तो फिगर आउट हम करते हैं सिचुएशंस को, ठीक है। और एस्टिमेट, ये एस्टिमेट जो वर्ड है ये नॉर्मली आता है इन्वेस्टमेंट के साथ या बजट के साथ, उसके साथ ये वर्ड आता है। तो डेटा को हम हमेशा एनालाइज करते हैं और एनालाइज करने के बाद डेटा को एक कंक्लूड करते हैं, कंक्लूजन निकालते हैं कि इसका क्या इंपैक्ट हो सकता है। तो डेटा एनालिसिस बोलते हैं उसको। और डेटा साइंस के नाम से भी एक फील्ड है इंजीनियरिंग में, डेटा साइंस, तो उसमें हम डेटा को एनालाइज ही करते हैं। तो इसमें मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि यहां पर यही ऑप्शन होगा, मतलब डेटा के साथ एनालाइज वर्ड ही जाएगा, ये वाले वर्ड नहीं जाएंगे इसमें। डिस्क्राइब वर्ड क्योंकि इंसिडेंट के साथ, नरेट स्टोरी के साथ जाता है। जैसे जैसे कोई फिल्म स्टार होता है उसको हम स्टोरी नरेट करते हैं, उसको रोल बताते हैं उसको, ठीक है। फिगर आउट का मतलब भी अंदाजा लगाना, पता लगाना, लेकिन सिचुएशंस के साथ यूज होता है और एस्टिमेट इन्वेस्टमेंट के साथ यूज होता है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा एनालाइज। देखिए अब यहां पर ये चूंकि वीडियो ट्यूटोरियल के थ्रू मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो थोड़ा सा मैं आपको धीमे धीमे पढ़ाऊंगा, अच्छी तरीके से समझाते हुए पढ़ाऊंगा, लेकिन अगर इस ट्रिक से आप इन आंसर्स को निकालते हैं तो बहुत जल्दी आप सही आंसर इसका निकाल सकते हैं। और वही आपको करना है, आपको मतलब एक्यूरेसी और स्पीड दोनों ही मेंटेन करना है। तो इसमें मैंने केवल डेटा देखा और यहां पर मैंने एनालाइज वर्ड देखा, केवल पूरे सेंटेंस में, इतने बड़े सेंटेंस में मैंने डेटा देखा यहां पर और यहां पर मैंने एनालाइज देखा और मैंने सही आंसर निकाल दिया। मैंने रिमेनिंग सेंटेंस भी नहीं पढ़ा, हालांकि मैं पूरे रिमेनिंग सेंटेंस का मतलब भी आपको बता सकता हूं, मैं जानता हूं इसका मतलब क्या है, लेकिन आपको एज ए स्टूडेंट बहुत जल्दी उसका आंसर निकालना है और सही आंसर निकालना है। तो उसके लिए आपको ये ट्रिक अपनानी है कि ये जो फॉलोइंग ये वर्ड है, इसके बाद जो वर्ड आ रहा है उसको उससे रिलेट करना है और लॉजिकली लॉजिकली कोरिलेट करना है और आंसर निकालना है। अब देखिए अवर डॉक्टर्स, डॉक्टर्स के साथ हम क्या कर सकते हैं, डॉक्टर्स के साथ हम ट्रस्ट कर सकते हैं, तो ये वर्ड भी इसके साथ जा रहा है, ठीक है। तो इस सेंटेंस का मतलब क्या है, अब मैं आपको इस सेंटेंस का मतलब बताता हूं। While the technology and state of knowledge in medicine allow the gadget to analyze data and give recommendations, देखिए <clears throat> जो गैजेट्स होते हैं, टेक्नोलॉजिकल गैजेट्स होते हैं, जैसे मोबाइल हुआ, कंप्यूटर हुआ, आपका टैबलेट हुआ, ये जो गैजेट्स होते हैं ये डेटा को एनालाइज करके हमको ये बता सकते हैं कि इसमें इस मेडिसिन का क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, ठीक है, या, या ये मेडिसिन किस तरीके से यूजफुल हो सकती है क्रॉनिक डिजीज के लिए। लेकिन इस चीज़ में अभी टाइम है कि हम जो क्रोनिक डिसीज डिजीजेज होती हैं, सीरियस डिजीजेज होती हैं, उनके लिए हम हम डॉक्टर्स पर ट्रस्ट कर सकें।
ठीक है, तो ये सेंटेंस बोलना चाहता है, तो इसलिए इसका आंसर आपका होगा टू, इसका आंसर होगा एनालाइज, इसमें आएगा एनालाइज और इसमें आएगा ट्रस्ट। और इसमें अगर आप डिस्क्राइब भरेंगे तो डिस्क्राइब डाटा के साथ जाएगा ही नहीं, वो गलत हो जाएगा। बिलीव और बिलीव इसके साथ नहीं जाएगा, बिलीव अवर डॉक्टर्स। ठीक है, तो इस तरह से ये सेंटेंस गलत हो जाएगा आपका। तो इसका आंसर आपका है सेकंड, एनालाइज एंड डेटा। चलिए सेकंड देखते हैं। <clears throat> There is plenty of, plenty का मतलब होता है ज्यादा, बहुत ज्यादा। ठीक है, बहुत ज्यादा क्या है तो वो आपको यहां पर रखना है, बहुत ज्यादा क्या चीज है। ठीक है, और यहां पर टू प्रिवेंट मतलब किसी चीज को रोकने की बात हो रही है यहां पर। तो यहां पर अब देखिए लॉजिक में क्या लगाऊंगा, यहां पर हैज है तो यहां पर आना चाहिए वी थ्री थर्ड फॉर्म। ठीक है, सिंपल लॉजिक है बिल्कुल कि यहां पर हैज है तो यहां पर वी थ्री आना चाहिए। अब देखिए डिक्लाइन और राइज, इनमें ये फर्स्ट फॉर्म है तो ये तो पहले ही एलिमिनेट हो गए, ये दो तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए क्योंकि ये फर्स्ट फॉर्म है, थर्ड फॉर्म चाहिए यहां पर, और ये तीनों थर्ड फॉर्म है, तो इन तीनों में से एक सही आंसर है। ठीक है, अब यहां पर देखिए there is plenty of that transferring kids to the adult criminal justice system for trial. यहां पर यह बात हो रही है कि हम, हमारे जो किड्स होते हैं, हमारे छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं जो अपराध कर देते हैं, जैसे तेरह चौदह साल के बच्चे जो चोरी करते हैं, अपराध करते हैं, उनको, उनको बड़े लोगों की तरह, बड़े लोगों का जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उन, उनमें ट्रायल के लिए भेजा जाना चाहिए। ठीक है, और इस बात के हमारे पास, आ, हमारे पास इस बात के पर्याप्त सबूत हैं। शायद सेंटेंस ये बोलना चाहता है there is plenty of evidence that transferring kids to the adult criminal justice system for trial has, अब हैज के साथ इसमें क्या वर्ड आएगा, has failed to prevent repeat offences. तो इसमें आपका आंसर ये वाला बनेगा, इसमें आपका आंसर फिफ्थ होगा। तो <clears throat> इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इस बात के पर्याप्त सबूत है कि यदि हम किड्स हैं, हमारे जो छोटे बच्चे हैं जो अपराध करते हैं, उनको यदि हम एडल्ट के क्रिमिनल जुडिशियल सिस्टम में ट्रायल के लिए भेजें तो इस चीज इस चीज़ ने जो रिपीट ऑफेंसेज होते हैं, जो बार बार अपराध होते हैं, उस चीज़ को रोकने में ये चीज़ असमर्थ रही है। जो रिपीट ऑफेंसेज होते हैं उस चीज़ को रोकने में ये चीज़ असमर्थ रही है, हम उसको रोक नहीं पाए हैं। तो इसीलिए यहां पर मैं बोल रहा हूं कि फेल्ड टू प्रिवेंट। ठीक है, अब देखिए फेल्ड क्यों लगाया मैंने, अब आप फिनिश्ड लगाइए, फिनिश्ड टू प्रिवेंट कोई सेंस ही नहीं बन रहा, डेवलप्ड टू प्रिवेंट कोई सेंस नहीं बन रहा, और ये दोनों ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुके हैं। तो डेवलप्ड और फिनिश्ड का यहां पर कोई सेंस नहीं बन रहा, केवल फेल्ड का सेंस बन रहा है। तो इसलिए ये अगर एक भी सही है आपका, मैं इस बारे में श्योर हूं कि यहां पर फेल्ड ही आएगा, तो एक सही है तो दूसरा अपने आप सही हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये ट्रिक अप्लाई करनी है और यहां पर आपका आंसर होगा फिफ्थ। ठीक है, तो इस तरीके से आपको double fillers को अप्रोच करना है।
अब देखते हैं sentence number third, the proposed bill does not include the two crucial provisions of taking the, taking the, taking किसी चीज को लेना, टेक माने लेना, तो टेकिंग के साथ कौन सा वर्ड आ सकता है, ठीक है। अब देखिए मैं लॉजिक क्या लगाऊंगा, देखिए यहां पर, यहां पर देखिए दोनों तरफ देखिए, यहां पर टेकिंग है और यहां पर ऑफ है, तो ऑफ किस वर्ड के बाद आता है, ठीक है, ये एक लॉजिक आप लगा सकते हैं। देखिए कंप्लायंस के बाद हमेशा विद आता है, ठीक है, अकॉर्ड के बाद टू आता है, ठीक है, कंसेंट के बाद ऑफ आता है, और डिनायल और डिसेंट नेगेटिव वर्ड है वो नहीं आएंगे, कंसेंट के बाद ऑफ आता है, तो इसमें आपका आंसर होगा फर्स्ट। देखिए मैंने कितनी जल्दी इसका आंसर निकाल के बता दिया और ये सही है। अब देखिए मैं इसका आपको मतलब बता सकता हूं। The proposed bill does not include the two crucial provisions of taking the consent of the landowner and social impact assessment of displacement. देखिए ये सेंटेंस किस किस चीज़ की बात कर रहा है, ये सेंटेंस इस चीज़ की बात कर रहा है कि जैसे हमारे देश में अर्बनाइजेशन बहुत हो रहा है, देश में तरक्की हो रही है, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो <clears throat> जो गांव है वो शहरों में बदलते जा रहे हैं और शहर जो है वो मेट्रो सिटीज़ में बदलते जा रहे हैं, और पॉपुलेशन का मूवमेंट हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह। तो गवर्नमेंट जब आ, किसी तरह के एस्टेब्लिशमेंट को स्थापित करती है, किसी तरह की फैक्ट्री या किसी तरह के प्रोजेक्ट लगाती है, जैसे वेस्ट बंगाल में टाटा ने लगाया था नैनो कार के लिए जो प्रोजेक्ट लगाया था, तो वहां पर जो आबादी पहले से रह रही थी उसको डिस्प्लेस करने की जरूरत थी। सपोज किसी जगह आप प्लांट लगाना चाहते हैं, प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं, तो वहां पर जो स्लम्स है, वहां पर जो भी लोग रह रहे हैं, गवर्नमेंट क्या करती है, वहां से उनको उठा के दूसरी जगह स्टेब्लिश करती है, तो उसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। उसके लिए जो वर्ड है वो है डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि उनका प्लेस आप चेंज कर रहे हैं, एक प्लेस से दूसरी जगह उनको स्टेब्लिश कर रहे हैं, वहां पर मूवमेंट वर्ड नहीं आएगा। जैसे ये मूवमेंट वर्ड दिया हुआ है, मूवमेंट का मतलब तो चलना होता है, लेकिन यहां पर आप एक प्लेस से उठा के उनको दूसरी प्लेस पर स्टेब्लिश कर रहे हैं, तो इसलिए यहां पर डिस्प्लेसमेंट की बात हो रही है। तो डिस्प्लेसमेंट वर्ड भी सही है यहां पर, और ऑफ से पहले यहां कंसेंट वर्ड ही आ सकता है। कंप्लायंस के बाद विद आता है, डिसेंट, डिसेंट और डिनायल तो जाएंगे ही नहीं यहां पर, क्योंकि denial of the land owner, land owner से हम डिनायल नहीं लेंगे, लैंड ओनर से हम नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट या इस तरह की चीज ले सकते हैं, लेकिन डिनायल नहीं लेंगे, या उससे डिसेंट का कोई मतलब ही नहीं बन रहा, ठीक है। तो यहां पर ऑफ से पहले यहां पर आएगा कंसेंट, उसकी सहमति, और यहां पर आएगा डिस्प्लेसमेंट। तो <clears throat> इसका मतलब क्या है सेंटेंस का? सेंटेंस कहना चाह रहा है कि कोई बिल है जिसके बारे में बात चल रही है लोकसभा में और गवर्नमेंट में डिस्कशन चल रहे हैं। The proposed bill does not include, मतलब जो प्रपोज्ड बिल है वो इन चीजों को शामिल नहीं करता। किन चीजों को? टू क्रूशियल प्रोविजंस, एक जो दो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं उनको शामिल नहीं करता, वो ये है कि लैंड ओनर की हमें सहमति लेनी चाहिए कि नहीं उनको वहां से हटाने से पहले, और लैंड ओनर्स को वहाँ से हटाने के बाद सोशल इम्पैक्ट क्या होगा उसका हमें, हमें असेसमेंट करना चाहिए कि नहीं, ठीक है, उसकी बात हो रही है इसमें। तो इसमें आपका आंसर होगा आपका फर्स्ट, कंसेंट एंड डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ आंसर क्यों नहीं होंगे ये भी मैंने आपको बता दिया है कि कंप्लाइंस के बाद विद आता है, डिनाइल डिसेंट वर्ड नहीं आएंगे, यहाँ पर निगेटिव वर्ड है, और अकॉर्ड के अकॉर्ड वर्ड भी नहीं आएगा इसमें। अकॉर्ड यहाँ पर आपको नाउन चाहिए, लेकिन, अ, यहाँ पर, अ, अकॉर्ड, अकॉर्ड जो है वो वर्ब है, तो इसलिए भी, भी वो नहीं आएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर कंसेंट वर्ड बिल्कुल सही है और डिस्प्लेसमेंट वर्ड आपका, अ, जाएगा यहाँ पर। और अगर इनको देखें सेकंड ऑप्शन भी नहीं होंगे। देखिए सेकंड ऑप्शन में, सेकंड ऑप्शन में जैसे शिफ्ट सही वर्ड है, आ, social impact assessment of shift, लेकिन पूरी तरीके से अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा कि शिफ्ट किस चीज़ का शिफ्ट, और, और इसके अलावा फिर कंप्लाइंस के बाद विद आता है, तो इसलिए ये ऑप्शन नहीं आएगा यहाँ पर, और ये ऑप्शन भी नहीं आएंगे। इसमें सही आंसर होगा आपका फर्स्ट। तो इस तरीके से आपको बहुत तेजी से आप इसको सही कर सकते हैं यदि आपकी वोकेबलरी स्ट्रांग है और रीडिंग कर रहे हैं आप डेली, तो बहुत जल्दी इनको आप सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, just because momentum is away coal in China doesn't mean that India is no longer part of the global coal. देखिए <clears throat> सपोज मुझे इसका मीनिंग नहीं पता इस सेंटेंस का, और मेरे पास टाइम नहीं है कि जल्दी से इसको मैं आधे घंटे में सॉल्व करूं, मेरे को, मेरे को टाइम है केवल 30 सेकंड का। तो ग्लोबल के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है? ग्लोबल के साथ देखिए बूम वर्ड जा सकता है, बैंग नहीं जा सकता, ग्लोबल राइज जा सकता है, बैंग नहीं जा सकता, फेलियर नहीं जा सकता, कोलैप्स नहीं जा सकता। ग्लोबल जैसे ग्लोबल बूम मतलब पूरे, पूरे विश्व में एक तेजी आई है, ठीक है। ग्लोबल राइज भी नहीं होता क्योंकि राइज एक अलग चीज है, राइज ग्लोबल राइज अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा। ग्लोबल बैंग, बैंग का मतलब तो टकराना, मारना, वॉच करना उस सेंस में होता है। ग्लोबल कोलैप्स, ग्लो, ग्लोबल कोलैप्स भी इनअप्रोप्रिएट लग रहा है। और फेलियर, फेलियर आपका ग्लोबल फेलियर ये भी अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा है। तो ग्लोबल बूम सही है यहां पर। केवल मैंने ग्लोबल वर्ड देखा और उसके साथ बूम मुझे सही लगा और ये आंसर आपका निकल के आ गया। पूरे सेंटेंस मैंने नहीं पढ़ा, पूरे सेंटेंस का मतलब भी अगर मुझे नहीं आता है तो मैं इस, इस तरह से आंसर को निकाल सकता हूं। अब आप देखिए जस्ट because momentum, momentum का मतलब होता है कि एक गति बन जाती है, एक रफ्तार बन जाती है। जैसे हम गाड़ी ड्राइव करते हैं और जब गाड़ी एक फ्लो में आ जाती है एक थोड़ी देर बाद, आधे घंटे बाद, तो वो एक मोमेंटम बन जाता है, एक अच्छी स्पीड पर गाड़ी चलने लगती है।
ठीक है, तो मोमेंटम का मतलब होता है कि रफ्तार पकड़ लेना या गति पकड़ लेना। तो just because momentum is shifting away, ठीक है, अब देखिए अवे के साथ भी शिफ्टिंग वर्ड बिल्कुल सही जा रहा है, शिफ्टिंग अवे मतलब मोमेंटम एक जगह से उठ के दूसरी जगह जा रहा है और ये चीज सही है। ऑल्टरिंग अवे, ऑल्टरिंग अवे का क्या सेंस है? कोई सेंस ही नहीं है। स्टैग्नेटिंग अवे, स्टैग्नेटिंग का मतलब होता है एक जगह रुक जाना, और स्टैग्नेटिंग के बाद हम कभी भी अवे वर्ड का यूज नहीं करते। स्टैग्नेटिंग अवे, स्टेइंग अवे हो सकता है, डेफिनेटली स्टेइंग अवे हो सकता है, लेकिन कोई सेंस ही नहीं बनना कि momentum is staying away, momentum is staying away का कोई सेंस ही नहीं है, सेंसलेस है। Change, momentum is changing away, change के बाद भी हम अवे नहीं लगाते, ठीक है। तो देखिए मैंने यहां पर ये वर्ड भी बता दिए आपको और ये वर्ड भी बता दिए कि ये वर्ड इसमें क्यों नहीं आएंगे, ठीक है। तो शिफ्टिंग और बूम यहां पर आपका आंसर होगा। Momentum is shifting away coal in China doesn't mean that India is no longer part of global coal. Global coal boom की इसमें बात हो रही है, पूरे विश्व में जो कोल का जो बूम आया हुआ उसकी बात हो रही है। और इस सेंटेंस में ये कहा जा रहा है कि यदि मूवमेंट चाइना से हटके दूसरी जगह जा रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया जो है वो ग्लोबल कोल बूम का पार्ट नहीं है। तो इसमें आपका आंसर होगा फर्स्ट, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इनको सॉल्व करना है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये आ, समझ में आ रहे होंगे अच्छे तरीके से। और यदि कोई प्रॉब्लम है आपको उनको समझने में तो कमेंट में लिख के मुझे बताइए और मैं उसको रेक्टिफाई करूंगा और उसको आपको और सरल तरीके से बताने की कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। आ, फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, आई थिंक डिजिटल इंडिया, <clears throat> ठीक है, डिजिटल इंडिया की इसमें बात हो रही है। Digital India will not happen even if blank is in place unless and until equal is paid to what is made available to people at the grassroots level. देखिए मैं 30 सेकंड के अंदर इसका आंसर निकालूंगा, 30 सेकंड से भी कम टाइम में। देखिए पेड यहां पर वर्ड दिया हुआ है और पेड के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है, यहां पर आपको सेकंड वाले वर्ड्स में देखना है कि पेड के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है। Support, support is paid, support is paid नहीं जाएगा क्योंकि सपोर्ट इज ऑलवेज गिवन, ठीक है। स्क्रूटनी is paid गलत है क्योंकि स्क्रूटनी इज ऑलवेज डन, ठीक है। Salary is paid, salary is given, salary के साथ ही पेड नहीं आएगा, अमाउंट हमेशा पेड होता है, सैलरी पेड नहीं होती, ठीक है। अटेंशन इज पेड, ठीक है, जैसे हम बोलते हैं पे अटेंशन, तो पे वर्ड अटेंशन के साथ जा सकता है डेफिनेटली। अमाउंट इज, अमाउंट के साथ भी जा सकता है, अमाउंट इज पेड, ठीक है, लेकिन अटेंशन वर्ड यहां पर सही रहेगा क्योंकि अटेंशन के साथ पेड जाता है, ठीक है। तो 99% इसका ये आंसर है, लेकिन मैं अभी आपको पूरा करके बताता हूं।
I am sure कि इसका यही आंसर है, लेकिन मैं इसको आपको पूरा समझा के बताता हूं कि यहां वाला भी तो देखना है ना आपको ऑप्शन के, यहां पर भी वो सही होना चाहिए। अब देखिए फर्स्ट में क्या बोल रहा है, I think digital India will not happen even if, even if analysis is in place. मतलब डिजिटल इंडिया का एनालिसिस हम नहीं करेंगे, डिजिटल इंडिया की हम प्लानिंग करेंगे, एनालिसिस नहीं करेंगे हम, ठीक है। तो एनालिसिस वर्ड नहीं जाएगा। ग्राउंड वर्क कर सकते हैं हम, ग्राउंड वर्क जा सकता है। फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क थोड़ा सा इनअप्रोप्रिएट लग रहा है क्योंकि फ्रेमवर्क टेक्नोलॉजिकल सेंस में यूज होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर सही है क्योंकि डिजिटल इंडिया को आ, साकार करने के लिए आपको उसका इंफ्रास्ट्रक्चर पहले तैयार करना पड़ेगा, ठीक है, तब आप उसको कैरी आउट करेंगे। तो I think digital India will not happen, digital India साकार रूप में नहीं आ पाएगा even if infrastructure is in place. यदि इंफ्रास्ट्रक्चर उसका आपने बना भी लिया है तो भी डिजिटल इंडिया को आप साकार नहीं कर पाएंगे unless and until equal attention is paid. Equal, यदि इक्वल अटेंशन नहीं दिया जाए किस चीज पर, किस चीज पर इक्वल अटेंशन नहीं दिया जाए, equal attention is equal attention is paid to what is made available to the people at the grass root level. मतलब कि जो ग्रास रूट लेवल पर जो लोग हैं, जो गरीबी रेखा पर जो लोग हैं, उससे भी नीचे के जो लोग हैं, उनको क्या चीज मिल पा रही है और क्या नहीं मिल पा रही है। यदि हम इस चीज पर ध्यान नहीं दें तो यदि हम इंफ्रास्ट्रक्चर बना भी लें तो डिजिटल इंडिया का जो सपना है वो साकार नहीं हो पाएगा। ये इस सेंटेंस का मतलब है। और आप, मैंने आपको बताया था कि यहां पर पेड के साथ अटेंशन वर्ड जाएगा, तो इसलिए ये वाला आंसर आपका सही है और इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर भी सही है और आपका आंसर होगा फोर, ठीक है। तो इसलिए आपका आ, इस तरीके से आपको आंसर निकालना है। चलिए आप आगे देखते हैं। Question number six, the National Disaster Management Authority, ठीक है, एक इंडिया के अंदर एक नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है जो, जो आपदा, आपदा प्रबंधन बोलते हैं उसको हिंदी में। तो जो कैटेस्ट्रॉफ आते हैं, जो आपदाएं आती हैं, जैसे बाढ़ आ गई, कहीं पर तूफान आ गया, कहीं पर सुनामी आ गई, उसको वो देखती है। तो the National Disaster Management Authority should come up with national guidelines for the, मतलब सेंटेंस ये बोल रहा है कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को गाइडलाइंस के साथ, गाइडलाइंस को इंट्रोड्यूस करना चाहिए, कुछ गाइडलाइंस बनानी चाहिए फॉर the, वो गाइडलाइन किस लिए बनानी चाहिए फॉर the, तो यहां पर आपको, यहां पर आपको चाहिए नाउन, ठीक है, फॉर the, अब यहां पर लिखा है ऑफ सच डेथ। अब डेथ, सच डेथ के साथ कौन सा वर्ड जाएगा यहां पर, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ सच डेथ गलत है, कोई मतलब ही नहीं है। एड ऑफ सच डेथ मतलब सहायता करें डेथ की, कोई मतलब ही नहीं निकल रहा। डिटरेंस मतलब रोकना, ये थोड़ा सा बन सकता है। अवॉइडेंस, डेथ को अवॉइड करना। डेथ को हम अवॉइड नहीं करते, डेथ को हम, गवर्नमेंट डेथ को अवॉइड नहीं करेगी, डेथ को प्रिवेंट करने की सोचेगी कि जो जनरल मासेस की इन कैटेस्ट्रॉफ की वजह से जो डेथ हो रही है, जो लोग मारे जा रहे हैं, उनको रोका जाए। तो ये ऑप्शन फिफ्थ जो ऑप्शन है ये इसमें अप्रोप्रिएट लग रहा है। अब देखिए सेकंड वाला भी मैं देख लेता हूं। आ, उनको कुछ गाइडलाइंस निकालनी चाहिए। अब यहां पर वर्ड आया है बाय the state, ठीक है। तो जब सेंटर गाइडलाइन, सॉरी, गाइडलाइंस निकालेगा तो उसको इंप्लीमेंट कौन करेगा? उसको इंप्लीमेंट, इंप्लीमेंटेशन का काम किसका होता है? इंप्लीमेंटेशन का काम स्टेट का होता है, ठीक है। अब देखिए यहां पर Assistance बाय the state कोई मतलब नहीं बन रहा, इफेक्ट बाय the state नहीं मतलब बन रहा, operation by the state, uses by the state, implementation by the state. तो इस ऑप्शन में जो, जो चॉइसेस दी हुई है वो सही है। तो यहां पर आएगा प्रिवेंशन ऑफ सच डेथ, क्योंकि डेथ को हम प्रिवेंट करते हैं, डेथ को हम अवॉइड नहीं करेंगे, डिटर नहीं करेंगे, डिटर अलग चीज के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। एड मतलब सहायता, ऑब्स्ट्रक्शन मतलब रुकावट। तो यहाँ पर प्रिवेंशन वर्ड बिल्कुल सही है और इंप्लीमेंटेशन बाय the states, ये, ये दोनों ही वर्ड बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा आ, फिफ्थ, ठीक है। ये पूरा सेंटेंस मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया है और अच्छे तरीके से आपको समझ में आया होगा कि सेंटेंस बोलना चाहता है कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी है उनको कुछ गाइडलाइंस निकालनी चाहिए ताकि जो, ताकि जो डेथ होती है, कहाँ पर डेथ होती है, आपदा जो होती है, जैसे, जैसे बद्रीनाथ में एक बार वो बाढ़ आई थी, फिर सुनामी आती है और कभी, कभी आपका सूखा पड़ जाता है। तो इस तरह की, इस तरह की जो कैलेमिटीज़ हैं उसमें जो डेथ होती है उसके, उसके लिए गाइडलाइन निकालना चाहिए और उन गाइडलाइन को स्टेट्स को इम्प्लीमेंट करना चाहिए। तो ये इस सेंटेंस का मतलब है। सेवेंथ देखते हैं, the PM Modi's next visit to China. यहां पर बात हो रही है, अब यहां पर देखिए दो कंट्रीज की बात हो रही है, इंडिया की और चाइना की। जो पीएम मोदी है वो चाइना जा रहे हैं, नेक्स्ट विजिट उनकी चाइना की है, ठीक है। और उसमें वो किस चीज पर फोकस करेंगे वो आगे दिया हुआ है, sustainable development, rural electrification, comma लगा के दिया हुआ है। तो यहां पर ये कॉमा दिया हुआ है, कॉमे के बगल में आपको एक ऐसी चीज चाहिए जो इनसे मिलती जुलती हो, तभी तो आपने कॉमा लगाया हुआ है यहां पर, ठीक है। तो नॉर्मली हम जब पीएम मोदी जो नेक्स्ट विजिट करेंगे चाइना की, वो किस चीज पर बात करेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखिए स्टैग्नेशन पर बात तो नहीं करेंगे, क्योंकि स्टैग्नेशन का मतलब तो होता है रुकावट, तो ये तो वैसे ही चला गया। और न्यूनेस पर भी बात नहीं करेंगे, ठीक है। मॉडिफिकेशन पर बात नहीं होती, मॉडिफिकेशन बिल्कुल अलग वर्ड है। मॉडिफिकेशन का मतलब होता है किसी चीज में सुधार करना।
और दो बड़ी बड़ी कंट्रीज के जो हेड हैं वो मॉडिफिकेशन पर बात नहीं करेंगे। मॉडिफिकेशन एक जनरल टर्म है, ठीक है। नॉर्मली जो दो कंट्रीज के आ, जो बड़े बड़े हेड होते हैं वो बात करेंगे इनोवेशन पर कि इनोवेट किस तरह से किया जाए। सपोज हम बुलेट ट्रेन ला रहे हैं या डिजिटल इंडिया का प्लान ला रहे हैं या स्मार्ट स्मार्ट सिटीज़ का प्लान ला रहे हैं, तो उसको किस तरीके से इनोवेट किया जाए ताकि कम से कम खर्चे में जल्दी से जल्दी उसको हम कैरी आउट कर सकें। तो इनोवेट वर्ड यहां पर बिल्कुल सही है। अब देखिए एक्सचेंजेस, ठीक है, एक्सचेंज का मतलब क्या होता है? आपस में अदला बदली करना। तो एक्सचेंज यहां पर कितनी कंट्री की बात हो रही है? यहां पर केवल दो कंट्री इन्वॉल्व हैं, इंडिया और चाइना। तो इसलिए म्यूचुअल जो वर्ड है वो बिल्कुल सही रहेगा, क्योंकि म्यूचुअल का मतलब ही होता है कि दो लोगों के बीच में इस्तेमाल होता है म्यूचुअल, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। और इनोवेशन भी सही है, तो यहां पर आपका आंसर होगा फोर, इनोवेशन एंड म्यूचुअल, ठीक है। तो ये सेंटेंस का मतलब है कि पीएम मोदी की जो नेक्स्ट विजिट है चाइना की, उसका फोकस है इनोवेशन, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, रूरल गांव में हम बिजली कैसे पहुंचाएं, rural electrification, with both countries exploring ways to enhance mutual exchanges in the field of science and technology. मतलब इन चीज़ों पर बात होगी और इसके अलावा साइंस और टेक्नोलॉजी पर बात होगी कि साइंस और टेक्नोलॉजी में हम किस तरीके से अपने ऑपरेशंस को इन्हेंस कर सकते हैं, अपनी टेक्नोलॉजी को इन्हेंस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा फोर्थ, और बाकी के ऑप्शंस गलत क्यों हैं वो भी मैंने आपको बताया है। तो इस तरह से एलिमिनेशन के प्रोसेस के द्वारा और पहले वर्ड को दूसरे वर्ड से जोड़कर आप इन ट्रिक्स को अप्लाई करके आप बहुत आसानी से इनका आंसर निकाल सकते हैं। मैं मानता हूं कि कभी-कभी क्वेश्चंस बहुत टफ होते हैं, लेकिन फिर भी आप उसका आप आंसर डेफिनेटली निकाल सकते हैं। On the world tobacco day, ठीक है, जो तमाकू दिवस वर्ल्ड का जो है उस उसके बारे में है ये। On the world tobacco day the health minister highlighted the blank associated with tobacco and pressed for reducing the menace. देखिए, यदि आपकी वोकेबलरी अच्छी है तो आप आसानी से इसका पता लगा सकते हैं कि इस सेंटेंस में हेल्थ मिनिस्टर ये बोल रहे हैं, हेल्थ मिनिस्टर ने एक स्पीच दी और उन्होंने हाईलाइट किया, ठीक है, उन्होंने हाईलाइट किस चीज को किया होगा। अब यहां पर मीनेस वर्ड आ रहा है। मीनेस का मतलब होता है आ, क्या बोलूं मैं इसको हिंदी में, कि एक परेशानी, एक बहुत बड़ी परेशानी जो दुविधा बनी हुई है पूरे समाज के लिए, उसको हम बोलते हैं मीनेस। तो यहां पर रिड्यूसिंग the menace की बात कर रहे हैं, मतलब उस उस परेशानी को कम करने की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो कौन सी वो परेशानी हो सकती है ये आपको देखना है यहां पर। अब देखिए किस तरह से ट्रिक्स अप्लाई करेंगे यहां पर। हाईलाइटेड the, यहां पर आएगा कोई चीज, उसके बाद एसोसिएटेड विद टोबैको, टोबैको के साथ जो चीजें एसोसिएट हैं, टोबैको के साथ कौन सी चीजें एसोसिएट हो सकती हैं ये आपको देखना है। सिम्टम्स, सिम्टम्स किस चीज के साथ एसोसिएट है, होते हैं? बीमारी के साथ, बीमारी के सिम्टम्स होते हैं, ठीक है। बेनिफिट्स नहीं हो सकते क्योंकि टोबैको को खाने से कुछ बेनिफिट नहीं मिल सकता, तो इसलिए ये वर्ड पूरी तरीके से गलत है, ये वर्ड पूरी तरीके से गलत है। हार्म्स हो सकती हैं, टोबैको के कंजम्पशन से हार्म हो सकती है, इफेक्ट्स ये वर्ड आ सकता है, और प्रोडक्ट्स, मतलब इन तीनों में से एक आपका सही आंसर है। अब सेकंड वाला देखिए, सेकंड वाले में देखिए, सेकंड वाले में टोबैको एक्सचेंज कोई मतलब ही नहीं बन रहा। टोबैको कल्टीवेशन, टोबैको कल्टीवेशन को रिड्यूस किया जाए, इसका मतलब बन रहा है, लेकिन यहां पर, यहां पर जो सही आंसर होगा आपका ये अप्रोप्रिएटली ये है आपका। Minister highlighted the harms associated with tobacco, tobacco consumption and pressed for reducing the menace. जो लोग तमाकू खाते हैं, जो लोग गुटखा खाते हैं, मुंह में कैंसर हो जाता है, मुंह उनका सड़ जाता है, उसके बारे में बात हो रही है यहाँ पर। टोबैको को कंज्यूम करने से जो, जो हार्म्स होती हैं, जो परेशानियां होती हैं, उसकी बात हो रही है। तो इसलिए यहाँ पर आपका आंसर होगा थर्ड, सही आंसर होगा आपका third, harms and consumption. Cultivation का कोई सेंस नहीं निकल रहा है यहाँ पर, तो इसलिए वो नहीं होगा इसमें। और मैंने आपको पूरा करके बताया है इसको कि बाकी के जो आंसर हैं वो क्यों नहीं आएंगे इसमें, तो इसलिए इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Extreme conditions continued in many part of the country. देखिए ये शायद आ, मौसम की भविष्यवाणी की जा रही है इसमें कि इतने सारे लोग मर गए एक्सट्रीम कंडीशंस की वजह से। एक्सट्रीम कंडीशन से पहले कौन सा वर्ड आएगा? हमेशा एक्सट्रीम जो कंडीशंस होती है वो वेदर की कंडीशंस होती है, मौसम जो चेंज होता है, कभी बहुत ज़्यादा बाढ़ आ गई, कभी तूफान आ गया, कभी हवाएं चल रही हैं, ठीक है, कभी इस तरीके से वेदर जो वेदर जो कंडीशंस हैं वो चेंज होती रहती है। क्लाइमेट चेंज नहीं होता, जो गर्म है वो गर्म रहेगा, जो ठंडा है वो ठंडा रहेगा, ठीक है। जैसे इंडिया है ट्रॉपिकल कंट्री है, गर्म है वो गर्म ही रहेगी, ऑस्ट्रेलिया ठंडी कंट्री है वो ठंडी ही रहेगी। क्लाइमेट स्टेबल रहता है, वेदर चेंज होता है, ठीक है। तो यहां पर आप, और अगर मैं लगाऊं प्रेशर कंडीशंस, कोई मतलब ही नहीं बनेगा, डिजास्टर कंडीशन कोई सेंस ही नहीं बन रहा है इसका, सीजन की कोई कंडीशंस नहीं होती। तो extreme weather conditions continued in many part of the country, claiming 65 more lives in the worst hit Andhra Pradesh, ठीक है। मतलब जो बहुत बहुत एक्सट्रीम कंडीशंस हैं, वेदर की कंडीशंस हैं, वो कंटिन्यू रही आंध्र प्रदेश में और उसकी वजह से पैंसठ लोग मारे गए, पैंसठ जानें चली गई। अब देखिए कुछ स्टूडेंट बोलेंगे कि सर आपने क्लेमिंग क्यों लगाया, किलिंग भी तो आ सकता है यहां पर लाइफ, लेकिन किलिंग वर्ड लाइफ के साथ नहीं जाएगा। देखिए किलिंग वर्ड लाइफ के साथ नहीं जाएगा, किलिंग I can kill kill people but I can not kill lives, I can take lives but I can not kill lives. तो किल जो वर्ड है वो पीपल के साथ जाएगा, किल लाइफ के साथ नहीं जाएगा, ठीक है। और क्लेम मतलब हम यहाँ पर बता रहे हैं कि इतनी सारी, इतनी सारी जो लाइफ्स हैं वो चली गई हैं वहाँ पर, तो क्लेमिंग वर्ड सही रहेगा यहाँ पर, और वेदर तो सही जा ही रहा है, तो इसलिए आपका आंसर होगा इसमें थर्ड। किलिंग नहीं जाएगा, टेकिंग जा सकता है, लेकिन टेकिंग के साथ फिर ये सीजन गलत है, इसलिए ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा आपका। हार्मिंग, हार्मिंग 64 मोर लाइफ्स, ये बिल्कुल ही गलत है, ठीक है। तो इसमें आपका आंसर होगा थर्ड। तो इस तरीके से आपको इनको सॉल्व करना है। और टेंथ देखिए, the health minister underscored the, health minister ने अंडरस्कोर्ड किया। अंडरस्कोर का मतलब होता है कि उस पर जोर डाला, उसको एम्फेसाइज किया, उसको हाईलाइट किया। तो health minister underscored the, health minister ने अंडरस्कोर किया, किस चीज को अंडरस्कोर किया? तो इसका मतलब ये, ये है कि यहां पर आपको, यहां पर आपको नाउन चाहिए। Underscore the to make the laparoscopic, laparoscopic surgery to the common people and widen its, its reach. इसमें ये बात हो रही है कि हेल्थ मिनिस्टर ने इस चीज़ पर हाईलाइट किया कि जो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी होती है उसको कॉमन लोगों के लिए आ, आसान बनाया जाए, ठीक है। आ, अब यहां पर देखिए क्या वर्ड आया है, मेक वर्ड आया है, ठीक है। तो मेक के साथ कौन कौन से वर्ड जा सकते हैं? यहाँ पर सेकंड में मेक, जैसे मेक मनी, ठीक है, मेक मिस्टेक और मेक अवेलेबल, मेक पेमेंट, बहुत सारे वर्ड हैं जो मेक के साथ जाते हैं। उसी तरीके से आ, आ, यहां पर आएगा आपका आ, मेक के साथ यहां पर जाएगा आपका अवेलेबल वर्ड, ये आपका आंसर है, सेकंड इसका आपका आंसर है। और यदि फर्स्ट में मैं श्योर हूं कि फर्स्ट ही इसका आंसर होगा तो आ, मतलब यही इसका आंसर होगा तो, तो ये वाला अपने आप सही हो जाएगा। देखिए, the health minister underscore the need to make the laparoscopic surgery available to the common people and widen its reach. Make के साथ हमेशा अवेलेबल जाएगा और यहां पर आपको नाउन चाहिए और नाउन के फॉर्म में नीड बिल्कुल सही है वहां पर। अगर आप हेल्प डालेंगे वहां पर अंडरस्कोर्ड the help, कोई सेंस नहीं बन रहा। Underscored the low price sense नहीं, अंडरस्कोर्ड द यूज, यूज का थोड़ा सा सेंस बन रहा है, लेकिन मेक के साथ इजी वर्ड नहीं जाएगा। अंडरस्कोर्ड द वर्क नहीं, कोई सेंस ही नहीं बन रहा इसका। अंडरस्कोर्ड द नीड, जोड़ दिया, किस चीज पर जोड़ दिया? हेल्प पर जोड़ दिया, नीड पर जोड़ दिया, लो प्राइस पर जोड़ दिया। तो सबसे सही ऑप्शन है इसमें आपका सेकंड। <clears throat> तो इस तरीके से आप इनको सॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें मैंने आपको 10 क्वेश्चन बताए हैं और 10 के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, आपको काफ़ी आइडिया लगा होगा कि किस तरीके से आप इनको सॉल्व कर सकते हैं। मैं कुछ और वीडियो अपलोड करूंगा, पैरा जंबल के, Cloze Test के, Reading Comprehension के, सभी के मैं वीडियो अपलोड करूंगा। और मैं सभी स्टूडेंट जो इस चैनल पर हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल पर जितने भी वीडियो हैं सारे आप देख लीजिए। एग्जाम से पहले 150 प्लस वीडियो हैं, सारे वीडियो देखिए और आपको टाइम यदि मिलता है तो कई कई बार आप उनको देखिए, आपको बहुत कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अपनी स्टडी तो आप करिए, जो अपनी आप पर्सनल स्टडी कर रहे हैं वो भी आप करिए, बुक्स से और न्यूज़पेपर से जो आप प्रैक्टिस पेपर लगा रहे हैं वो कर रहे हैं वो भी करिए, लेकिन इन वीडियोस को जरूर देखिए। डेफिनेटली बहुत सारे क्वेश्चन देखना आप आपके एग्जाम में आएंगे इनमें से और बहुत हेल्प मिलेगी आपको। तो सारे वीडियो देखिए और 2 या 3 बार देखिए, आपको पूरा एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा और कॉन्फिडेंस बूस्टअप के लिए बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। तो यदि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है तो ज़रूर इसको लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट में लिख के बताइए कि कैसा लगा आपको और किस तरह के वीडियो आपको चाहिए, ताकि आपको सक्सेस मिले आपके एग्ज़ाम में और फर्स्ट अटेम्प्ट में आप सक्सेस होंगे तो हमें भी बहुत खुशी होगी, आपके पेरेंट्स को भी बहुत खुशी होगी और हमें भी बहुत खुशी होगी और इनकरेजमेंट मिलेगा। और यदि आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़रूर हमारे साथ जुड़िए। मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस चैनल पर। और यदि इस चैनल पर हमारे साथ आप जुड़ते हैं तो इसी तरीके के exam oriented, result oriented video आपको मिलेंगे, जिनको देखकर आप डेफिनेटली सक्सेसफुल हो सकते हैं। और यहाँ पर मैंने कुछ लिंक्स दी हैं अपनी, फेसबुक पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। ये सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। इंग्लिश एडवांटेज ग्रुप है, ये फेसबुक पर है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें काफ़ी स्टूडेंट जुड़ रहे हैं इससे। ये इंग्लिश एडवांटेज पेज है फेसबुक पर, यहाँ पर सारे अपडेट्स मिल जाएंगे आपको, तो इसको भी आप लाइक कर दीजिए। ये ट्विटर है, ट्विटर पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये लिंक्डइन का लिंक है, ये मेरा WhatsApp नंबर है 9893719933। आप कोई भी चीज़ आपको नहीं आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है तो आप डेफिनेटली आप मुझे कॉल कर सकते हैं और मैसेज भी कर सकते हैं। और ये मेरा ईमेल आईडी है। तो ये सारी लिंक्स मैंने यहाँ पर दी हुई हैं, इन लिंक्स के थ्रू आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो thank you very much once again for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.